एक बार की बात है, एक बार एक अध्यापक एक संपन परिवार के शिष्य के साथ कही जा रहे थे, तो उस शिष्य को कुछ मजाक सूझी, क्यूंकि उसको रास्ते में किसी गरीब मजदूर के जूते दिखाए दिये, उसने अध्यापक से कहा गुरुजी अगर हम इन जूतों को छुपा दे, तो कितना मजा आएगा, देखते हैं कि मजदूर पर इसका क्या असर पड़ता है, अब उसको तो मजाक सूझ रहा था, लेकिन गुरुजी ने कहा, कि नहीं, गरीब इनसान के साथ इस तरह का भध्दा मजाक करना ठीक नहीं है, उसने कहा क्यों ना हम इन उसने एक पाउ अपने जूते में डाला, तो उसको कुछ कथोर सा महसूस हुआ, उसने अंदर हाथ दाला तो उसको कुछ सिक्के दिखाए दिये, वो थोड़ा आश्चर्य में पड़ गया, आस-पास किसी को देखा तो कोई भी दिखाए नहीं दिया, वापस उसने दूसरा पैर अपने जूते में डाला, और वापस उसको उसने कुछ सिक्के दिखाए दिये, अब दोनों जूतों के सिक्कों को उसने अपने हाथों में रखा और प्रभू की तरफ इशारा किया, थे प्रभू पता नहीं, किसी भले मानुश में, ये सिक्के मेरे जूतों में छुप और अध्याफक दोनों सुन रहे थे, अब अध्याफक ने शिश्य से पोजा, कि अब तुम मुझे बताओ, कि तुम्हें कैसा महसूस हुआ, तुम्हारी पहले वाली मज़ा, या मेरा ये तरीका, तो उसने कहा कि गुरुची, मैं आप सिक्षमा चाहता हूं, अब मुझे समझ कि सक्षी खुशी किस चीज में है, जब हम किसी की मज़ा पुराते हैं, तो हमें कुछ पल का आनन्द मिलता है, लेकिन इसे हमें बद्वा मिलती है, लेकिन अगर हम किसी की मुश्किल परिस्थिदी में मदद करते हैं, और जिसकी भी हम मदद करते हैं, उसको भी नहीं पता कि हमने उसकी मदद की है लेकिन अंदर ही अंदर हमें पता है कि हमने उस इंसान की मदद की है यही सची खुशी है जब हम दूसरों को खुशी देते हैं तो हमें सची खुशी मिलती है